आज का वीडियो हम शुरू करते हैं एक ऐसी कहानी के साथ जो आपके दिल को छू जाएगी। ये कहानी है मिस्टर मोइत्रा की, जो 43 ईयर ओल्ड मेल हैं, वर्किंग प्रोफेशनल हैं। पिछले कुछ दिनों से कई बार उन्हें ऑन एंड ऑफ फीवर हो रहा था, बुखार आ रहा था, कभी पेट में कुछ अनईजीनेस लगता था, पेट दुखता था। इसके लिए वो लोकल Doctor से, लोकल फार्मेसी से दवाइयाँ ले लिया करते थे या होम रेमेडीज यूज किया करते थे। कुछ दिन तक उन्हें आराम मिलता था और वापस उन्हें यही तकलीफ शुरू हो जाती थी। ऐसा कई दिन तक चलता रहा। फिर उन्होंने ऑब्जर्व किया कि उनकी भूख काफ़ी कम हो गई है, उन्हें काफ़ी वीकनेस लगने लगती है, उनका वजन भी कम होता जा रहा है और साथ ही साथ उनको बार बार कभी कॉन्स्टिपेशन, कभी डायरिया की प्रॉब्लम लगी रहती है। इस सब का सोल्यूशन जानने के लिए उन्होंने डिसाइड किया कि वो एक स्पेशलिस्ट Doctor को दिखाएंगे। तो इसलिए उन्होंने अपने काम से छुट्टी ली और स्पेशलिस्ट Doctor को दिखाने के लिए गए। Doctor ने उनकी बात सुनी, उनको एग्जामिन किया और कुछ टेस्ट लिख के दे दिए और बोला कि टेस्ट करने के बाद रिपोर्ट्स के साथ हमारी ओपीडी में वापस आइए। जब वो लैब में गए तब उन्हें पता चला कि ये टेस्ट थोड़े महंगे हैं, तो उन्होंने सोचा कि अगले महीने अब सैलरी आ जाएगी तब ये टेस्ट करवा लूंगा, और ऐसा सोचकर वो घर आ गए। तीन चार दिन के बाद सुबह जब वो संडास को गए, शौच को गए, तब उन्होंने टॉयलेट करते समय खून देखा। वो खून देख के वो डर गए और उन्होंने तुरंत अपने Doctor को फोन किया। Doctor ने उनकी पूरी बात सुनी और उन्हें इमीडिएटली हॉस्पिटल में एडमिट होने की सलाह दी। मिस्टर मोइत्रा ने वही किया। वो अपनी पत्नी के साथ हॉस्पिटल में गए, एडमिट हुए। उस दिन पूरा दिन उनके लैब टेस्ट होते रहे, कोलोनोस्कोपी हुई, सीटी स्कैन्स वगैरह हुए। जब ये सब टेस्ट हो रहे थे तो मिस्टर मोइत्रा बहुत डर गए थे, बहुत कंफ्यूज थे। कल तक तो सब कुछ ठीक था, वो घर पर थे, काम कर रहे थे, सब कुछ अच्छा था, बस थोड़े वीक फील कर रहे थे। आज अचानक वो हॉस्पिटल में एडमिट हो गए और इतने सारे टेस्ट हुए जा रहे हैं। डॉक्टरों ने उनसे वेट करने को कहा। उन्होंने बोला जब रिपोर्ट्स आएगी तभी वो उन्हें कुछ बता पाएंगे। उस दिन पूरी रात मिस्टर मोइत्रा परेशान रहे। वो कभी-कभी अपने मन को समझाते कि कोई बात नहीं, पाइल्स जैसी छोटी-मोटी बीमारी आ जाएगी या कुछ इन्फेक्शन हो गया होगा पेट में जिसके कारण इतना सब कुछ हो रहा है। बट फिर उनके मन में एक ख्याल आता कि कहीं कोई सीवियर बीमारी तो नहीं, कहीं कोई ऐसी चीज तो नहीं जो उनके पूरे परिवार को परेशान कर देगी। क्या उन्हें अपने बेटे को बता देना चाहिए? उनका बेटा कॉलेज में हॉस्टल में रह के पढ़ाई कर रहा था, जिसे अपने पिताजी की इस कंडीशन के बारे में कुछ भी नहीं मालूम था। बस यही पूरी रात सोचते रहे और उनको बिल्कुल नींद नहीं आई। अगले दिन सुबह जब डॉक्टर्स आए तो उन्होंने मिस्टर मोइत्रा को कहा कि अपनी वाइफ को बुला लीजिए, रिपोर्ट्स डिस्कस करनी है। डॉक्टर्स के चेहरे पे एक ग्रिम लुक था, एक परेशानी थी। मिस्टर मोइत्रा ने वो भांप ली, वो समझ गए कुछ तो गड़बड़ है। फिर डॉक्टर्स ने उस रिपोर्ट के बारे में बताना शुरू किया। डॉक्टर्स ने कहा कि मिस्टर मोइत्रा को कोलोरेक्टल cancer डिटेक्ट हुआ है, वो भी एडवांस स्टेज या मेटास्टासिस की स्टेज में।
इसे सुनकर मिस्टर मोइत्रा दंग रह गए। उन्हें बिल्कुल विश्वास नहीं हुआ। उन्होंने अपने Doctor को बोला कि आप एक बार फिर से रिपोर्ट चेक कर लीजिए, कहीं किसी और की रिपोर्ट तो नहीं आ गई है। डॉक्टर्स ने कहा उन्होंने रिपोर्ट्स दो बार चेक की हैं, ये अनफॉर्चुनेट है पर ये सच है कि मिस्टर मोइत्रा को cancer है। उस एक पल में मिस्टर मोइत्रा की पूरी जिंदगी तबाह हो गई। उन्हें कुछ समझ में नहीं आया, वो थोड़ी देर वहीं बैठे रह गए। फिर थोड़े समय के बाद अपने आप को बांध कर उन्होंने Doctor से सिर्फ एक सवाल किया, Doctor मेरी फैमिली में किसी को cancer नहीं है, मैंने कभी अल्कोहल नहीं लिया, शराब नहीं ली, मैंने कभी सिगरेट नहीं पी, फिर मुझे कैसे हो सकता है, मेरे साथ ये क्यों हुआ? डॉक्टर्स ने मिस्टर मोइत्रा का सवाल सुनकर उन्हें सब समझाया, उन्हें कुछ कॉजेस बताए कि इन कारणों से भी cancer हो सकते हैं, और वो कारण सुनकर मिस्टर मोइत्रा रो पड़े। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं मालूम था कि खाने से भी cancer हो सकता है। जी हाँ, मिस्टर मोइत्रा की तरह आप में से भी कई लोगों को इस बात पर भरोसा नहीं हो रहा होगा या Shocking लग रहा होगा कि खाने से cancer कैसे हो सकता है, पर यह सच है। जाने अनजाने हम ऐस, कई सारी ऐसी चीजें रेगुलर अपनी डाइट में कंज्यूम कर रहे हैं जो cancer बनाती है, करती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको उन्हीं सारे Food Items के बारे में बताने वाली हूँ जो प्रूवन तरीके से ये प्रूव हो चुका है कि ये सारे Food Items cancer कॉज करते हैं अगर इन्हें रेगुलरली लिया जाए तो। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, इन सारे Food Items का लिस्ट बना लीजिए और अगर आप ये कंज्यूम कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि आज के बाद से ये Food Items आप कभी कंज्यूम नहीं करेंगे, क्योंकि अगर cancer से बचना है तो प्रिवेंशन ही सबसे इफेक्टिव और सस्ता और टिकाऊ तरीका है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात बताना चाहूंगी कि जो भी Food Items हैं जो cancer कॉज कर रहे हैं, दो तरीके से cancer कॉज करते हैं। या तो इनमें कोई ऐसा केमिकल सब्सटेंस, हार्मफुल सब्सटेंस डाला जाता है जो कार्सिनोजेनिक होता है या cancer कॉज करता है, या फिर ये सारे Food Items ओबेसिटी या डायबिटीज जैसे रिस्क फैक्टर्स को बढ़ाते हैं जो cancer करवाते हैं। पहली लिस्ट है प्रोसेस्ड मीट। इसमें क्या-क्या आता है? Bacon, ham, sausages, salami, deli sliced chicken etcetera. WHO ने रिसेंटली लगभग 2019-20 के बीच में प्रोसेस्ड मीट को category 1 cancer causing agent घोषित किया है। मतलब इसको उसी कैटेगरी में डाला है जिस कैटेगरी में स्मोकिंग है। पर क्यों? क्योंकि इस मीट को बनाने का जो तरीका है उसी में सारी प्रॉब्लम छुपी हुई है। जिन लोग, जो लोग नहीं जानते कि प्रोसेस मीट बनता कैसे है उनको बताती हूँ। इस मीट को पहले क्योर्ड किया जाता है, थोड़ा स्मोक किया जाता है, फर्मेंटेड किया जाता है, सॉल्टेड किया जाता है इसको प्रिजर्व करने के लिए। साथ ही साथ कई तरह के केमिकल प्रिजर्वेटिव्स इसमें ऐड किए जाते हैं जैसे कि नाइट्रेट्स, नाइट्राइट्स, जो कि cancer कॉजिंग एजेंट है, जिनको हम कार्सिनोजन कहते हैं।
साथ ही साथ जब हम मीट को स्मोक करते हैं तो उसमें कुछ केमिकल्स रिलीज होते हैं, जैसे कि N nitroso compound and polycyclic aromatic carbon, जो कि कार्सिनोजेनिक है। इसका मतलब अगर आप दिन में 50 ग्राम से भी कम प्रोसेस्ड मीट खाते हो रेगुलर बेसिस पे, तो भी आपका स्टमक और कोलोरेक्टल कैंसर होने का रिस्क 18% से बढ़ जाता है। तो इससे दूर कैसे करें अपने आप को, इस कैंसर कॉजिंग एजेंट से बचाने का क्या तरीका है? पहला तो आप इसको खाना छोड़ ही दें। फ्रेश गुड मीट अपने घर पे पकाइए अगर आपको मीट पसंद है तो, और घर पर ही खाइए। दूसरा ऑप्शन है कि आप व्हाइट फिश, व्हाइट मीट जैसे कि चिकन और टर्की हो गया, या मीट सब्स्टिट्यूट जैसे कि टोफू है, ये सब ट्राई कर सकते हैं। दूसरा है रेड मीट। रेड मीट में क्या क्या आता है? Beef, lamb, mutton, goat and pork. WHO ने रेड मीट को कैटेगरी 2A कार्सिनोजेनिक आइटम के तौर पर कैटेगराइज किया है। इसका मतलब प्रॉबेबली ये कैंसर करा सकता है ह्यूमंस को। कोलोरेक्टल कैंसर होने का रिस्क 12% से बढ़ जाता है अगर आप दिन में 100 ग्राम पर डे के अमाउंट में रेगुलरली रेड मीट कंज्यूम करते हो। रेड मीट में हीम आयरन होता है जो एन नाइट्रोसो कंपाउंड्स के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है, और हम जानते हैं कि एन नाइट्रोसो कंपाउंड्स कार्सिनोजेनिक हैं। तो अगर आप रेड मीट बहुत फ्रीक्वेंटली खाते हो तो पैंक्रियाटिक और प्रोस्टेट कैंसर होने का रिस्क भी बढ़ जाता है। सो ऑल टुगेदर हमें रेड मीट को जितना कम कर अगर अवॉइड कर सकते हैं तो बेस्ट है, पर अगर आपको बहुत पसंद है और आप बिल्कुल लेना चाहते हो तो 100 ग्राम पर वीक से ऊपर आपको नहीं लेना है, ये आपकी रिकमेंडेड सेफ लिमिट है। इसके अलावा अगर आप सिर्फ प्रोटीन सोर्स के तौर पर रेड मीट कंज्यूम करते हो तो आपके पास अदर सेफर ऑप्शन है जैसे कि बीन्स, व्हाइट मीट और फिश। चलिए अब तीसरे फूड आइटम की तरफ जाते हैं जो कि है चार्ड मीट। अब बारबेक्यूड चिकन किसको पसंद नहीं है, पर आपको सरप्राइज होगा, शौक लगेगा अगर आप ये सुनोगे कि मीट को अगर आप हाई टेम्परेचर में कुक करते हो या चार्ड करते हो तो उसमें कैंसर बढ़ाने का रिस्क बढ़ जाता है। मीट को जब हाई टेम्परेचर पे जलाया जाता है फ्लेम के ऊपर, जैसे कि बारबेक्यूइंग में, ग्रिलिंग में, पैन फ्राइंग में, तो उसमें कार्सिनोजेनिक एजेंट प्रोड्यूस होते हैं जैसे कि polycyclic aromatic hydrocarbon and heterocyclic aromatic amines. ये सब्सटेंसेस डीएनए को डैमेज करते हैं और कैंसर का रिस्क बढ़ा देते हैं। तो अगर आप चार्ट मीट कंजम्पशन ज्यादा करोगे तो आप में स्टमक कैंसर, कोलोरेक्टल कैंसर होने का रिस्क बढ़ जाएगा। अब इसको अवॉइड करने का क्या तरीका होता है? पहला कि आप ज्यादा लंबे टाइम तक मीट को कुक ना करें फ्लेम पर। अगर आप मीट को कुक भी कर रहे हैं तो उसका चार्ड पोर्शन जो है, जला हुआ पोर्शन, वो आप रिमूव कर दें। इसके अलावा तीसरा आप, आपके पास क्या तरीका होता है कि आप मीट को जब आप फ्लेम पर गर्म कर रहे हैं तो तुरंत उसको हिलाते रहें, कंटिन्यूस हिलाते रहें, उसको एक तरफ लगने मत दें। चौथा, फ्लेम के ऊपर डायरेक्ट मीट को गर्म मत करें। अब हम चौथे फूड आइटम की तरफ बढ़ते हैं और इसको सुन के तो आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी।
अगर आप फ्राइड Food Items को रेगुलरली खाते हो, जैसे कि फ्रेंच फ्राइज, फ्राइड फिशेस, पकोड़े, पापड़, डोनट्स, तो इससे प्रोस्टेट cancer और अदर कैंसर्स होने का रिस्क बढ़ जाता है। सरप्राइजिंग राइट? फ्राइड फूड तो सबको पसंद है, हम सब बड़े शौक से खाते हैं, बट ये भी cancer कराता है। कैसे? जब हम किसी चीज को, Food Items को स्पेसिफिकली हाई कार्ब कंटेंट वाले फूड आइटम को, जैसे कि पोटैटो हो गया, मैदा हो गया, इसको हम तेल में तलते हैं तो एक्रिलामाइड नाम का एक प्रोडक्ट रिलीज होता है जो कि कार्सिनोजेनिक है। तो आप तेल में जितना ज्यादा आइटम्स को फ्राई करोगे, ये एक्रिलामाइड उतनी ज्यादा क्वांटिटी में बनेगा और अगर आप इसको रेगुलर खा रहे हो तो cancer होने का रिस्क बढ़ जाएगा। तो मेरी एडवाइस आपको सिर्फ इतनी है कि फ्राइड फूड वैसे तो बहुत टेस्टी लगता है, उसको पूरी तरह से अपनी लाइफ से हटाना मुश्किल है, पर जितना हो सके उसकी क्वांटिटी को, उसकी फ्रीक्वेंसी को आप एकदम लिमिट में रखें। यदा कदा कभी कभी उसका मजा लें, नहीं तो cancer नामक सजा मिल जाती है। साथ ही साथ एक ही ऑयल को बार बार फ्राई करने के लिए यूज मत करें। तो पांचवें फूड आइटम की तरफ चलते हैं जो कि है शुगर स्वीटेंड बेवरेजेस, वो पेय पदार्थ जिनमें शक्कर डाली जाती है। जो सोडाज हैं या प्रोसेस्ड फ्रूट जूसेस हैं उसमें शुगर की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रहती है। इसको अगर आप रेगुलर बेसिस पे कंज्यूम करते हो तो कैलोरी में हाई होने के कारण ये आपका वेट गेन और ओबेसिटी करवाती है। और हम सब जानते हैं कि ओबेसिटी और वेट गेन cancer का कुछ तरीके तरह के कैंसर्स का डायरेक्ट रिस्क फैक्टर है, जैसे कि colorectal cancer, liver cancer, prostate cancer, multiple myeloma, oesophageal cancer, endometrial cancer, breast cancer. तो इसीलिए मेरी आपसे ये गुजारिश है कि अगर आप रिफाइंड शुगर दिन में ले रहे हो तो 10 से 15 ग्राम से ऊपर मत लीजिए। और अगर आपको मीठा बहुत ही पसंद है तो आप नेचुरल स्वीट फूड जैसे कि फ्रूट्स हो गए, डेट्स जैसे खजूर है, गुड़ है, इन सब की तरफ जाइए रादर देन शक्कर या रिफाइंड शुगर की तरफ। छठवां फूड आइटम है प्रोसेस्ड फूड या फास्ट फूड। अब भाई चिप्स, पकोड़े, pasta, pastry, burger, French fries, frozen fruit food, bread spread जैसे कि क्रीम्स, मार्गरीन्स, ये किसको पसंद नहीं है आज के टाइम पे। पर ये हम सब जानते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फैट, शुगर और सॉल्ट होता है। इसमें विटामिन, फाइबर और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स बिल्कुल भी नहीं होता है। बहुत इजीली अवेलेबल होने के कारण हम इसको बहुत ज़्यादा मात्रा में भी खा लेते हैं, बट ये बहुत टेस्टी भी होता है तो हमसे रुका भी नहीं जाता। इस चक्कर में ज़्यादा क्वांटिटी में रेगुलर बेसिस पे अगर हम इसको कंज्यूम करते हैं तो डायबिटीज़ और ओबेसिटी का रिस्क बढ़ता है, जिससे कि cancer होने का रिस्क भी मल्टीफोल्ड बढ़ जाता है। इसके साथ साथ इन सभी Food Items में colouring agents, flavouring agents, emulsifiers add किए जाते हैं ताकि इनको बहुत आकर्षक और बहुत टेस्टी बनाया जा सके और इनकी शेल्फ लाइफ भी लंबी रहे। और ये सारे आइटम्स, ये सारे एजेंट्स कार्सिनोजेनिक होते हैं।
तो अगेन मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस तरह के फास्ट Food Items को एंजॉय करें, बट अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करते हुए एंजॉय करें, ताकि आपका पोर्शन साइज लिमिट में रहे और आपकी फ्रीक्वेंसी भी लिमिट में रहे। ध्यान रखिएगा, मॉडरेशन इज द की। सातवां cancer कॉजिंग Food आइटम है गरम गरम पेय पदार्थ। तो अगर आप चाय कॉफी लवर्स हैं तो मेरे पास आपके लिए एक वर्ड ऑफ कॉशन है। अगर आपको गरम गरम चाय या कॉफी पीना पसंद है तो इस बात पे ध्यान देंगे कि जब भी आपका पेय पदार्थ 64 डिग्री या उससे ज्यादा गर्म होता है तो उससे cancer of oesophagus, oesophageal cancer होने का रिस्क मल्टीफोल्ड बढ़ जाता है। तो बेहतर यही होगा कि आप अपने गरम-गरम पेय पदार्थ को जरा ठंडा करके पिए और हेवन या स्वर्ग का मजा लें। लास्ट एट हमारा फूड प्रोडक्ट है कैंड फूड। कैंड फूड जो है ये आजकल यंग लोगों में बहुत पॉपुलर हो गया है क्योंकि कैरी करना कन्वीनियंट है, आप चलते चलते खा सकते हो, टाइम बचा सकते हो एंड ऑल। बट एक बात आपको यहाँ ध्यान देनी पड़ेगी कि ये जो कैंड फूड में जो कैंड फूड कंटेनर्स होते हैं इसमें बीपीए का मात्रा बहुत ज्यादा रहती है, which is bisphenol A. BPA एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस है जो cancer कॉज करता है, ये सबको मालूम है, और ये हेल्थ प्रॉब्लम्स भी कॉज करता है। cancer के साथ साथ इसकी और एक बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि ये बीपीए जो है वो ह्यूमन एस्ट्रोजन हार्मोन से बहुत मिलता जुलता है, इसीलिए ये जब एस्ट्रोजन रिसेप्टर से अटैच होता है तो बहुत सारा हार्मोनल इम्बैलेंस भी कराता है फीमेल्स में, जैसे कि पीसीओडी। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप कैंड फूड प्रोडक्ट्स को बिल्कुल बंद कर दें, घर पे फ्रेश बनाया हुआ खाना खाइए। cancer एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है, डेडली बीमारी है, ये हम सब जानते हैं। इसके डायग्नोसिस से लेके इसके ट्रीटमेंट में, फॉलो अप में बहुत खर्चा होता है और हम में से कई लोग इस खर्चे को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। अगर एक बार cancer हो जाए तो वह हमारे शरीर के लिए, हमारे मन के लिए, दिमाग के लिए, हमारी फैमिली के लिए, हमारे फाइनेंसेस के लिए एक बड़ा बर्डन बन के रह जाता है। इसीलिए अगर हमें cancer से अपनी लड़ाई जीतनी है, अपने आप को इससे बचा कर रखना है, तो प्रिवेंशन ही सबसे अच्छा तरीका है, इफेक्टिव तरीका है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने आज का ये वीडियो ध्यान से देखा होगा, आपने सभी Food Items पर गौर किया होगा और आगे कभी भी आप ये Food Items कंज्यूम नहीं करेंगे या लिमिटेड अमाउंट में रिकमेंडेड सेफ लिमिट के अंतर्गत ही कंज्यूम करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो मुझे उम्मीद है कि मेरा एंटी cancer प्रॉपर्टी वाले Food Items पे जो मैंने वीडियो बनाया था वो भी आपको पसंद आएगा। उस वीडियो में मैंने डिटेल में समझाया है कि कौन-कौन से ऐसे Food Items हैं जिनमें एंटी cancer प्रॉपर्टी है, can-, cancer से बचाने की प्रॉपर्टी है, उनको कैसे कंज्यूम करना है, कितना खाना है, सब कुछ मैंने उस वीडियो में अच्छे से डिटेल में बताया है। तो ये वीडियो और वो सुपर फूड्स वाला वीडियो जरूर देखिए और अपने आप को cancer से दूर रखिए। चलिए आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। इसी तरह के कुछ informative वीडियो के साथ मैं अगेन आप लोगों के सामने आऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार।